सबसे पहले सभी बच्चों को प्यार भरी गुड मॉर्निंग। I hope आप सभी अच्छे होंगे। जो बच्चे पहली बार हमारी इस वीडियो को देख रहे हैं उन्हें बता दूं, मैं हूं हेमंत मेहता और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel alpha beta talks. तो आज हम solid geometry में आगे का एक टॉपिक कंसीडर करेंगे जो कि है आपका plane section of the sphere. ठीक है, जो आपकी प्रॉब्लम्स का डे रखा गया है, ठीक है, एक पर्टिकुलर दिन रखा जाएगा जिसमें हम सारे डाउट्स क्लियर कर लेंगे। ठीक है, मेन मेन एग्जांपल्स और वो सारे। अभी हम आर्टिकल ख़त्म कर रहे हैं सीरीज वाइज चल के, फिर हम एक दिन लगा के अच्छे से आपकी प्रॉब्लम भी दूर कर देंगे। ठीक है, तो टेंशन मत लेना, एक बार चेक कर लें रिकॉर्डिंग चल रही है जी, चल रही है। चलिए, तो आज का आर्टिकल है plane section of the sphere. ये कहता क्या है पहले तो इस चीज़ को समझते हैं। ठीक है, तो पहले हम इसको समझने के लिए एक बढ़िया सा sphere बना लेते हैं। ये लो, इन ये कर दिया। ठीक है, इसे मान लीजिए ये आपका क्या है, sphere है। ठीक, तो इसको अगर किसी प्लेन से काटा जाए, प्लेन, आप प्लेन भी बना लेते हैं ऐसा, ये मान लीजिए प्लेन है। ठीक है, ये प्लेन से हमने काटा इसको। ठीक है, ये प्लेन sphere के अंदर से है ऐसे समझेंगे। तो जब इससे काट दिया जाएगा तो sphere के दो हिस्से हो जाएंगे, एक ऐसा ऊपर वाला और एक नीचे वाला, है ना। और जो नीचे वाला होगा उसके ऊपर वाली जो शेप होगी वो एक सर्कल बनेगी, ये वाली शेप कटने के बाद, कटने के बाद ये क्या बनेगा, एक सर्कल बनेगा। तो plane section of the sphere पूछा जाए आपसे कि क्या होता है, यानी sphere का वो हिस्सा जो किससे काटने पे मिला है, किसी प्लेन से काटने पे मिला है, तो वो आपका एक सर्कल होगा। वो आपका क्या होगा, एक सर्कल होगा। ठीक है, इसको थोड़ा सा हम रेड कलर से बना लेते हैं, ये इस तरह के ये सर्कल होगा। ठीक है, ये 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 जो सर्कल बनेगा ना, ये आपका क्या है, ये हमारा प्लेन सेक्शन है। किसका, ये अपना प्लेन सेक्शन है भैया। ये देखो, ये वाला हिस्सा काटने के बाद हमें एक सर्कल मिलेगा। तो कोई पूछे प्लेन सेक्शन होता क्या है, तो प्लेन सेक्शन एक सर्कल होता है। ठीक है, अब ये जो सर्कल होता है इसको अच्छे से समझना चाहिए, ये सर्कल बनता कैसे है ना। तो हम एक और ड्रॉ कर लेंगे क्योंकि यहाँ पे हमारे पास कमी नहीं है, तो हम एक और बढ़िया सा ड्रॉ कर लेते हैं। ये तो पता लग गया प्लेन सेक्शन सर्कल बनता है। तो ये मान लेते हैं ये अपने पास में sphere है और इस sphere को हमने किसी प्लेन से काटा है। वो प्लेन की सिर्फ एक लाइन दिखा रहा हूँ मैं, वो प्लेन यहाँ से गया है कहीं गुजर के। ठीक है, अरे भैया बस, ठीक है। और जो सर्कल बना है ना इसके काटने से, वो ऐसे बना है, थोड़ा सा उस साइड और थोड़ा सा इस साइड, इस तरह से, ठीक है। और इसको हम ऐसे कर देते हैं इस तरह से, ये ये प्लेन के काटने की वजह से बना है, ठीक है। ये हमारा सर्कल जो है, ये सर्कल आपका बोला जाता है बेटा plane section, plane section of the sphere, plane section of the sphere, ठीक है। इस प्लेन सेक्शन की एक खास बात देखिए, ये मान लीजिए ये सर्कल का सेंटर है, जो सर्कल बनेगा उसका भी तो सेंटर होगा कोई ना कोई। इस सेंटर को मैंने नाम दे दिया ए, ये अपना sphere का सेंटर है। और इस पॉइंट को देखें तो ये sphere के ऊपर भी पॉइंट है और सर्कल के ऊपर भी पॉइंट है ना, ये सर्कल के ऊपर भी लाई कर रहा है, इस सर्कल पे भी, इस सर्कल पे भी तो लाई कर रहा है ये, इस सर्कल पे, इस सर्कल पे भी लाई कर रहा है, और साथ के साथ ये किस पे भी लाई कर रहा है, ये अपना उस sphere पे भी तो लाई कर रहा है, तो इस sphere पे भी लाई कर रहा है और सर्कल पे भी। इसीलिए इस पॉइंट का सुंदर सा प्यारा सा नाम लिख देते हैं कॉमन पॉइंट, ठीक। ये कैसा पॉइंट है, कॉमन पॉइंट। अब जरा मिला लेते हैं, तो ये सर्कल, ये sphere का सेंटर है, इसे मैंने नाम दे दिया ओ, ठीक है, इसे मैंने क्या नाम दे दिया ओ। ओ से इस पॉइंट तक, इस कॉमन पॉइंट को नाम दे रहा हूं मैं पी। ये sphere की रेडियस हुई आर, ठीक। और इस ए से लेके ओ तक ये भी तो डिस्टेंस है, पर ये उस प्लेन से, जो प्लेन जिसने काटा था उस प्लेन से परपेंडिकुलर लेंथ है पी। जैसे प्लेन था ना, ये वाली चीज़ तो थी, जो सर्कल बना वो प्लेन से बना है, प्लेन से सेंटर तक कौन सी डिस्टेंस है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है। तो यानी कि हमारे पास तीन चीज़ें आ चुकी हैं, हमारे पास कितनी चीज़ें आ चुकी हैं, तीन। एक और बना लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं, हमें समझ आना चाहिए। इस बार थोड़ा बड़ा बना लेते हैं ताकि अच्छे से समझ आए। ये लो भैया, अब तो ठीक है, इतना बड़ा ठीक है ना। यहाँ पे अपना, यहाँ पे वो मान लेते हैं सेक्शन हुआ है, यहाँ से कट के गया, यहाँ से कट के गया तो एक सर्कल बनेगा, एक सर्कल बनेगा, एक सर्कल बनेगा, ये एक सर्कल बन गया, ये एक सर्कल बन गया, ठीक है। थोड़ा सा बढ़िया बनाने की कोशिश में हूँ और कुछ नहीं। ये इस सर्कल का सेंटर है, मैंने ए मान लिया। ये अपने sphere का सेंटर था, ओ मान लिया। ये अपना कॉमन पॉइंट था, पी मान लिया। तो ये जो ये ए है ए और ये ओ है, इन दोनों के बीच की दूरी, इन दोनों के बीच की दूरी, ये तो परपेंडिकुलर लेंथ है पी, ठीक है। वो पी पॉइंट है, ये पी लेंथ है, ठीक है। छोटे पी से लिख लो, दोनों में फ़र्क पता लग जाएगा, ठीक। और ये जो है ये ये आपके sphere की रेडियस हो गई, ये sphere की क्या हो गई, रेडियस are.
तो यहाँ पे ए क्या है, ए, ए आपका है centre of the circle, right. P क्या है, पी, पी आपका है कॉमन पॉइंट, पी आपका क्या है, कॉमन पॉइंट, किस किस का, sphere का, of sphere and circle, sphere का और सर्कल का। कैपिटल आर क्या है आपकी, रेडियस है, किसकी, किसकी रेडियस है अभी बताइए, रेडियस ऑफ sphere है, हाँ या ना। अच्छा ये बताइए एपी क्या है, एपी, तो एपी आपकी, एपी हमारी इस सर्कल की है, जो सर्कल हमने बनाया है, ये सर्कल बनाया है ना, इस सर्कल की रेडियस है ना, ये देखो यहाँ से लेके ये सर्कल की रेडियस है। तो what is AP, AP is equals to R, small R लिख दिया और रेडियस ऑफ सर्कल, ये आपकी क्या हो गई, रेडियस ऑफ सर्कल हो गई, इसे मैंने स्मॉल are लिख दिया। अब जरा इस सेक्शन को उठाते हैं, कौन से सेक्शन को, ध्यान से देखना, इस सेक्शन को मैं उठा रहा हूँ, इसको, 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 ये एक ट्रायंगल सी बन रही है ना, ये, ये ट्रायंगल, इसको उठा लो, ठीक, ये इतने इतने ट्रायंगल, तो ये ट्रायंगल हमने उठा ली। तो यहाँ पे ये 90 डिग्री है, ये 90 डिग्री है, तो ये हाइपरटेन्यूस है। इनमें से किसी एक को बेस मान लो और ये आपका परपेंडिकुलर मान लो। तो हमें पता है in triangle, in triangle A O P, A O P के अंदर जो आपका ओ पी का स्क्वायर है वो बराबर रहेगा, देखो ओ पी का स्क्वायर बराबर रहेगा ए पी का स्क्वायर प्लस ओ ए का स्क्वायर। देखो ए पी का स्क्वायर प्लस ओ ए का स्क्वायर, तो ए पी का स्क्वायर कितना है, देखिए ए पी का स्क्वायर कितना है, स्मॉल आर स्क्वायर, प्लस में ओ ए का स्क्वायर कितना है, पी स्क्वायर। ये किसके बराबर आ गया, ये ओ पी स्क्वायर के बराबर आ गया। What was O P, O P क्या था, ओ पी तो कैपिटल sphere की रेडियस थी, तो आर स्क्वायर आ गई, ठीक है। ये ओ ए क्या है, ये O A P perpendicular length है, तो यहाँ से R square is equals to R square plus P square आ गया। ये रिलेशन से हम काफ़ी कुछ कैलकुलेट कर पाएँगे। अगर आपको सर्कल की रेडियस मांग ले, किसकी रेडियस मांग ले आपसे, अगर वो आपसे सर्कल की रेडियस यानी आर स्क्वायर मांग ले तो बड़ा सिंपल, आर स्क्वायर में से पी स्क्वायर माइनस हो जाएगा, ठीक है। अब ये पी क्या है, पी आपकी परपेंडिकुलर लेंथ है, पी क्या है आपकी परपेंडिकुलर लेंथ, कहाँ से, कहाँ से है ये perpendicular length, from the Centre of sphere, centre of sphere से कहाँ तक है, टू दी सर्कल, सर्कल तक। सर्कल का मतलब प्लेन, क्योंकि सर्कल बना किसकी वजह से, प्लेन की वजह से। ठीक है, फटाफट नोट कर लीजिए अगर करना है तो। ये, ये अपना ये बढ़िया सा sphere हमने बनाया है यहाँ, तो अगर ये आपने नोट करना है तो कर लीजिए। ठीक है, अभी हम करेंगे, एक क्वेश्चन करते हैं, थोड़ा सा बढ़िया तरीके से समझेंगे। नोट हो गया होगा, स्क्रीनशॉट ले लेना, नहीं तो रोक के, कोई दिक्कत नहीं। अब हमारे पास दो चीज़ें होंगी, एक तो sphere दिया रहेगा, ठीक, एक आपको प्लेन दिया रहेगा जिससे काटना है, काटने का मतलब काटना पीटना है। एक तो sphere दिया रहेगा, एक प्लेन दिया रहेगा। sphere की इक्वेशन तो कुछ ऐसी रहेगी, x square plus y square plus z square plus two u x plus two v y plus two w z plus d is equals to zero. Plane, plane की इक्वेशन सभी को पता है ऐसी होती है, a x plus b y plus c z plus d की बजाय कुछ और लिख लो भैया, कैपिटल डी कर दो, चलो उसमें स्मॉल डी यूज हुआ है, इसमें कैपिटल कर दो। ये दो चीज़ें आपको गिवन रहेंगी, ठीक है। इन दोनों को अगर मिला दिया जाएगा, इन दोनों के मिलने से सर्कल प्रोड्यूस होगा। मैंने अभी बताया sphere और प्लेन अगर आपस में मिल जाएं तो वो क्या होगा, सर्कल प्रोड्यूस होगा। उस सर्कल की क्या-क्या मांग सकता है, सर्कल का क्या-क्या मांग सकता है, वो आपसे रेडियस डिमांड कर सकता है। वो आपसे क्या डिमांड कर सकता है, सर्कल की रेडियस डिमांड कर सकता है, सर्कल का सेंटर डिमांड कर सकता है, सर्कल का एरिया, एरिया तो चलो कंपटीशन में चला जाएगा, बट वैसे है इजी, जब रेडियस निकल जाएगी तो सर्कल का एरिया निकल ही जाएगा पाई आर स्क्वायर से। तो रेडियस, सेंटर, इक्वेशन भी मांग सकता है, इक्वेशन ऑफ सर्कल ये भी मांग सकता है। ये सब चीज़ें वो आपसे डिमांड कर सकता है। आप देख लेंगे उसकी औकात कितनी है। एक एग्जाम्पल से समझते हैं मिक्स सब कैसे करना है सब, ठीक है। तो मैं पहला एग्जाम्पल यहाँ पे लिख रहा हूँ, फाइंड द सेंटर एंड, आपकी बुक का example number first, find the centre and centre and radius of section of the sphere, section of the sphere, sphere की इक्वेशन है x square plus y square plus z square is equals to twenty five, ठीक। बाय दी प्लेन, और ये इस प्लेन से काटा गया है, ये सेक्शन जो है वो इस प्लेन की वजह से बना है। प्लेन है आपके पास two x plus y plus two z is equals to nine. चलिए भाई इसका सोल्यूशन कर लेते हैं, करना तो हमें ही है, ठीक, तो करें। पेन कोई बढ़िया सा मिल जाए तो ठीक रहेगा थोड़ा सा।
चलो ये लिख लेते हैं, सोल्यूशन देखते हैं। ज़्यादा पतला हो गया ना, ये कर लेते हैं भाई, सोल्यूशन देखते हैं। देखिए गिवन sphere दे रखा है, सबसे पहले तो sphere बना लेते हैं आप। हम्म, ये तो sphere नहीं है, ये तो डब्बा है। Sphere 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 sphere, yes ठीक। इसका सेंटर जीरो जीरो है इस sphere का, कैसे पता लगा? इस इक्वेशन को जरा ध्यान से देख लो। इसकी रेडियस पाँच है, कैसे पता लगा? इसकी राइट हैंड साइड को ध्यान से देख लो, है ना, पता लग गया होगा ना। ये सेंट्रल sphere है जिसका सेंटर जो है ओरिजिन ओरिजिन है, ओरिजिन है। ये प्लेन से काटा गया और वो प्लेन ये है और यहाँ पे वो सर्कल बना है, ठीक है। और वो प्लेन जिससे वो काटा गया वो है two x plus two y plus two z is equals to nine, ठीक। अब उसने क्या किया है, ये सर्कल बना, इस सर्कल की रेडियस मांगी है और इस सर्कल का सेंटर भी मांगा है। अब जरा एक चीज समझना मेरी, ध्यान से सुनना। ये तो रेडियस थी, चलो ठीक है, ये तो आर, ये वैल्यू दे भी रखी है अपने को पाँच। इसको आपने पी माना था, पी ये आपको पता है, ये आपसे वो डिमांड कर रहा है। तो जो सर्कल का जो रेडियस होता है वो कैसे निकलता है, sphere की रेडियस का स्क्वायर माइनस परपेंडिकुलर स्क्वायर। अभी अभी किया है, ये तो पता है मेरे को पच्चीस है, ये नहीं पता कितनी है, तो परपेंडिकुलर निकालना है। अब परपेंडिकुलर कहाँ से निकलना है वो देख लेते हैं जरा। तो परपेंडिकुलर निकालने की कोशिश करेंगे, ठीक है, परपेंडिकुलर निकालेंगे हम अभी के अभी, एक मिनट। चलिए परपेंडिकुलर कैसे निकलेगा वो देखते हैं, ठीक है। पी कैसे निकलेगा, पी है क्या, इस प्लेन से, या ऐसे कर लो, उस प्लेन पर परपेंडिकुलर डाला गया है, उस प्लेन पर परपेंडिकुलर डाला है ना, कहाँ से, ओरिजिन से। तो ये लेंथ कैसे निकलती है, परपेंडिकुलर लेंथ किसी पॉइंट से, ये पॉइंट पता है हमें, तो ये कल भी किया था। आप क्या करेंगे, आप प्लेन को लिख लेंगे plus two z minus nine equals to zero बना लेंगे और फिर प्लेन का मोड ले लेंगे। नीचे आप क्या करेंगे, प्लेन के कोफिशिएंट्स का स्क्वायर, एक्स के साथ कौन है टू, टू का स्क्वायर, वाई के साथ कौन है उसका स्क्वायर, जेड के साथ कौन है उसका स्क्वायर लिख लिया। ऊपर आप वो पॉइंट पुट कर देंगे जहां से परपेंडिकुलर लेंथ निकालनी है। अब यहां से निकालनी है अपने को, तो अगर और आगे से करनी होती तो वो पॉइंट पुट करते, और आगे से करते तो वो पॉइंट। अभी तो यहां से निकालनी है तो हम क्या पुट करेंगे, zero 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 zero, तो ये तो खत्म हो जाएगा ना। ऊपर बचेगा माइनस नाइन, माइनस नाइन का बोर्ड नाइन हो गया। बाय में कितना बना ये देख लीजिए, चार है, एक ना स्टेटमेंट गलत लिख दी यहाँ, ये टू एक्स प्लस वाई है, मैंने टू वाई लिख दिया यहाँ, तो ये वाई है और यहाँ फिर वन आएगा, ठीक है। ये तो वैसे जीरो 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 हो गए, फोर फोर एट और वन नाइन, नाइन का रूट हो गया थ्री, थ्री से थ्री ये कैंसिल हो गया, तो परपेंडिकुलर लेंथ की वैल्यू कितनी आ गई थ्री। अब आपको इसकी वैल्यू पता लग गई कितनी थ्री, तो थ्री का स्क्वायर कितना हो गया नाइन, पच्चीस में से नौ गए सोलह, इज इक्वल्स टू किसके है आर स्क्वायर के, तो आर कितना आ गया फोर आ गया सिंपली। अब भैया एक चीज़ रह गई निकालनी, अरे रुको भाई ये थोड़ा सा फिगर चाहिए, थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा बिल्कुल मामूली सा, ये लो। तो हमारे पास ये है, हमारे पास एक चीज़ बन गई, वो ये बन गई, एक चीज़ बन गई इस तरह से, है ना। ये आपका जीरो जीरो है, ये पॉइंट पी है, ये सर्कल का सेंटर है। आपको ये पता लग चुकी है क्या सर्कल की रेडियस अभी अभी निकाली r is equals to four, perpendicular length आपने अभी अभी निकाली थी कितनी तीन, ये आपको पता ही था कितनी है पाँच, है ना। अब एक चीज़ निकालनी और रह गई, वो कहता है इसके कोऑर्डिनेट भी निकालिए, इसके कोऑर्डिनेट भी निकालिए। अब इसके कोऑर्डिनेट कैसे निकाल सकता हूँ, अब सोचो जरा इसके कोऑर्डिनेट कैसे निकाल सकते हैं। तो आप एक चीज़ समझना, ये जो ऊपर वाला प्लेन था, ये वाला जो प्लेन वाला हिस्सा है, ये प्लेन, इसकी इक्वेशन क्या है, इसकी इक्वेशन क्या है, उसकी इक्वेशन है two x plus y plus two z is equal minus, ये इक्वल्स टू नाइन कर दो, चाहे minus nine is equals to zero कर दो, एक ही बात है। जब प्लेन बनता है ना, तो क्लास प्लस टू में हमने एक चीज़ सीखी हुई है, उसके अंदर होता है आर वेक्टर और इनटू में होता है normal vector is equals to some constant होता है। आर वेक्टर तो हमें पता ही है क्या होता है, x I Y J Z K, और उसके साथ होता है नॉर्मल वेक्टर। तो नॉर्मल वेक्टर क्या होता है, ए आई बी जे, कुछ भी हो सकता है। पर देखो इसमें एक्स वाई जेड ये तो अपने आर के अंदर है, तो नॉर्मल में क्या डालूं कि ये वाला प्लेन बन जाए। के की जगह तो फिक्स है नाइन है, के की जगह तो फिक्स है नाइन है, बस बात नॉर्मल की जगह है, तो नॉर्मल की जगह क्या आएगा टू वन टू, यानी two I cap plus one J cap plus में टू के कैप। समझ गए, दोबारा लिख देता हूँ। आर वेक्टर तो आपका प्लेन के अंदर ये होता है ना, X I Y J Z K, और उसका जो नॉर्मल होता है, नॉर्मल वेक्टर, वो कैसे बनता है, यहाँ पे क्या बना होगा, क्योंकि प्लेन बना है तो प्लेन में टू एक्स बन चुका है, तो एक्स आई की किसके साथ डॉट प्रोडक्ट करूं कि टू एक्स बने, तो टू आई के साथ डॉट प्रोडक्ट करनी पड़ेगी, क्योंकि आई की आई की वन और टू एक्स बन गया।
और यहाँ पे प्लेन में देखो क्या बना है, वाई, तो इसको वाई को किससे करूँगी, वाई बना रहे तो वन जे से कर दीजिए। टू जेड कैसे बनाऊं, जेड वाले को किससे कर दीजिए, टू से, और सामने कांस्टेंट होता है, कांस्टेंट आपको पता है नाइन। तो हमारे वाला प्लेन की एक्चुअल शक्ल ये है, जो हमें प्लेन दिया हुआ है, जो plane section दिया हुआ है उसकी एक्चुअल शक्ल हमारी ये है, ठीक है। अब अगर ये एक्चुअल शक्ल है तो ये फिर नॉर्मल वेक्टर हो गया, ये नॉर्मल वेक्टर हो गया, और नॉर्मल वेक्टर के डायरेक्शन रेशो क्या हो गए बताओ, जो वेक्टर बन चुका उसके साथ वाले डायरेक्शन रेशो ही होते हैं, तो क्या हुए डायरेक्शन रेशो टू वन और टू, ठीक है। दिया हुआ ये था पर उसे थोड़ा सा खोल के देखा तो ये नॉर्मल मिल गया हमें उसके बीच में। अब ये देखो ये क्या है, ये प्लेन है, ऊपर वाला प्लेन से तो उठाया है मैंने, ये ए पी, ये ए पी वाली जो चीज़ है वो मैंने प्लेन से तो उठाई है। ए ओ क्या था, ए ओ परपेंडिकुलर ही तो था, और जो परपेंडिकुलर है क्या वो प्लेन के नॉर्मल के पैरेलल होगा या नहीं। ये प्लेन है तो इसका कोई नॉर्मल होगा, नॉर्मल भी तो परपेंडिकुलर ही होता है, मान लो ये नॉर्मल है, और इस नॉर्मल के डायरेक्शन रेशो पता लग गए आपको कितने हैं, टू वन टू। अब जो प्लेन का जो नॉर्मल है वो इसके ए ओ के पैरेलल तो होगा, क्योंकि ये भी तो प्लेन के परपेंडिकुलर ही तो है ओ, यानी इसके डायरेक्शन रेशो आपको पता लग गए। इसके डायरेक्शन रेशो कितने हो गए, टू वन टू। कहाँ से पता लगे, प्लेन ने बताए हैं, बोल बोल के बताए हैं हमें। तो जो हमारा ए ओ है, ये ओ है, ये ए है, ओ के पॉइंट है जीरो जीरो जीरो, और इसके डायरेक्शन रेशो मैंने प्लेन के नॉर्मल की हेल्प से पता कर लिए, वो है टू वन टू। तो इसकी इक्वेशन क्या होगी, इक्वेशन ऑफ ओ ए वो क्या होगी, वो होगी एक्स माइनस जीरो बाय में two is equals to y minus zero, x minus x one. Line की इक्वेशन कैसे बनती है, एक लाइन ही तो है, x minus x one by direction ratio, y minus y one by direction ratio, z minus z one by direction ratio is equal to some constant से लैम्डा, समझ रहे हो ना। तो x minus x one zero है ना, बाय में डायरेक्शन रेशो ये रहा two, y minus zero direction ratio one, z minus two by कितना है, z minus zero by two, sorry z minus zero by two is equals to some lambda. तो x की वैल्यू यहाँ से निकाल लीजिए कितना आ गई, टू लैम्डा, y की वैल्यू कितनी आ जाएगी लैम्डा, और z की वैल्यू कितनी आ गई टू लैम्डा। तो ये क्या आ गई एक्स वाई जेड की वैल्यू, लेकिन किसके लिए, ओ ए के लिए। इसका मतलब ये है पूरे ओ ए के जो पॉइंट हैं, पूरे, पूरे ओ ए के पॉइंट, पूरे ओ ए के point x is equals to two lambda, y is equals to lambda, z is equals to two lambda से प्रेजेंट हो सकते हैं।
इससे क्या हो सकते हैं, वो प्रेजेंट हो सकते हैं, क्योंकि मैंने उसी की इक्वेशन बनाई है। और इक्वेशन क्या होती है, इक्वेशन तो हर पॉइंट को कंटेन करती है, और उस इक्वेशन से हमें एक्स वाई जेड ऐसे मिले हैं, तो इसका मतलब इसकी इक्वेशन में एक्स वाई जेड ऐसे हैं, तो इसका हर पॉइंट ही इनसे बना हुआ है, तो ए पॉइंट भी इन्हीं से ही बना हुआ है। दैट इज पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट है वो भी ऐसे ही हैं, एक्स की जगह टू लैम्डा, वाई की जगह लैम्डा, जेड की जगह टू लैम्डा। बट जरा देखो, चलो ये एक्स के कोऑर्डिनेट, उसके ए के कोऑर्डिनेट निकाल लिए, बट जो ए था, ए कहाँ है जो हमने बनाया था, ये रहा, ये था ना ए। ए तो प्लेन के ऊपर लाई करता है, ए जो है आपका वो तो प्लेन के ऊपर है, ए जो है आपका वो तो प्लेन के ऊपर है, और ए के कोऑर्डिनेट हमने कैसे निकाले हैं, वो निकाले हैं टू लैम्डा, लैम्डा और टू लैम्डा, पर ये तो प्लेन के ऊपर है, प्लेन के ऊपर है तो किसको भी सेटिस्फाई करेंगे, प्लेन की इक्वेशन को भी सेटिस्फाई करेंगे। तो हम ये चीज़ किस में पुट कर देंगे, प्लेन में। और प्लेन की इक्वेशन क्या थी आपके पास, वो थी two x plus y plus two z is equals to nine. और एक्स की जगह मैं क्या भर दूं, क्योंकि मेरा ए इस तरह का बना है, तो टू लैम्डा, वाई की जगह लैम्डा, जेड की जगह टू, जेड की जगह two lambda is equals to क्या हो गया नाइन। तो ये हो गया फोर लैम्डा और फोर लैम्डा एट लैम्डा और lambda nine lambda is equals to nine, lambda is equals to one हो गया ना। लैम्डा की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई, वन आ गई। जैसे लैम्डा की वैल्यू वन आई, वो इस ए पॉइंट के लिए वन आई है, तो इस लैम्डा को वन यहाँ भर दो, तो ए के पॉइंट क्या आ गए टू वन और टू। और ए क्या था, ए उस सर्कल का सेंटर ही तो था, तो इसके सेंटर के कोऑर्डिनेट कितने आ गए टू वन टू। रेडियस हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं कितनी, फोर। ठीक है, एक बार फटाफट रिवाइज करा देता हूँ ये क्वेश्चन। आपको सेंटर और रेडियस फाइंड करना था इस sphere की वजह से बनने वाले सर्कल का, और इस sphere को किसके हिसाब से काटा गया, इस प्लेन के हिसाब से काटा गया, तो इस sphere में जो सर्कल बना उसके, इस sphere का सर्कल का इस sphere का सेंटर मेरे को साफ साफ दिख गया जीरो जीरो है। इस sphere की रेडियस मुझे साफ साफ दिख गई पाँच है। इसकी रेडियस मैंने स्मॉल are मान ली, पर मेरे को स्मॉल are की वैल्यू वो मांग रहा है मुझसे, लेकिन पहले मेरे को पी निकालनी पड़ेगी। तो पहले मैंने पी कैसे निकालूं, तो पी क्या है, इस प्लेन से, ये जो प्लेन है ऊपर जीरो जीरो जीरो, इस पॉइंट से उस प्लेन तक परपेंडिकुलर लेंथ ही तो है। तो किसी पॉइंट से किसी प्लेन तक परपेंडिकुलर लेंथ निकलती कैसे है, तो जिसके ऊपर परपेंडिकुलर डाला गया है उसको एक साइड लाके जीरो बना लो। इस पे डाला गया था परपेंडिकुलर, तो इसको मैं माइनस नाइन लाके एक साइड लाके जीरो बनाया, मोड ले लिया, और नीचे जो चीज़ आपकी है जैसे प्लेन है कुछ भी है, तो उसके कोफिशिएंट्स का स्केयर करके ऐड करके रूट कर दो, ठीक है। और उसमें ऊपर वाले एक्स वाई जेड में वो पॉइंट पुट करो जहां से लेके लेंथ निकालनी है। अब अपने को यहाँ पे जीरो जीरो से निकालनी थी, तो मैंने उसमें एक्स वाई जेड की जगह जीरो जीरो भर दिया, इसे सोल्व कर दिया। ये देखो, तो पी की वैल्यू कितनी मिल गई, थ्री। पी की वैल्यू थ्री मिलते ही मेरे को आर की वैल्यू भी मिल जाएगी, क्योंकि बड़े आर की वैल्यू है, पी की वैल्यू है, छोटे की निकालनी है, और रिलेशन हमें पता है।
ये निकाल लिया। फिर मेरे को क्या निकालना था, फिर मेरे को उस सेंटर के कोऑर्डिनेट भी निकालने ए के। तो ए पॉइंट जो है वो किसके ऊपर है, वो प्लेन के ऊपर है, और ये एक पॉइंट तो पता है। तो मैंने क्या किया, मैंने ओ, ओ का तो मेरे को पता है, ये मेरे को निकालना है, बस इतना पता है कि ये पॉइंट प्लेन पे है। तो इसको मैं रफली निकालने की कोशिश कर रहा हूँ। रफली कैसे निकालूं, अब पहले मैं इक्वेशन बना लूँ ओ ए की। किसकी इक्वेशन बनाऊंगा, ओ ए की। अब इक्वेशन बनाने के लिए आपको एक तो पॉइंट चाहिए है ना, और एक डायरेक्शन रेशो चाहिए, जैसे x minus x one by A चाहिए, y minus y one by B चाहिए, z minus z one by C चाहिए। तो डायरेक्शन रेशो इसके चाहिए ओ ए के। फिर मेरे को ध्यान आया ओ ए तो परपेंडिकुलर है प्लेन के, प्लेन के तो परपेंडिकुलर है, और जो इक्वेशन ऑफ प्लेन होती है उसके अंदर नॉर्मल छुपा होता है। निकालने मेरे को ओ ए के डायरेक्शन रेशो हैं, लेकिन मैं किसकी हेल्प ले रहा हूँ, प्लेन की, क्योंकि प्लेन में किसके डायरेक्शन रेशो छुपे मिलेंगे, नॉर्मल के, और हमें पता है नॉर्मल भी तो परपेंडिकुलर ही होता है प्लेन के। तो अगर ये परपेंडिकुलर है तो ये भी तो परपेंडिकुलर है, जो उसके नॉर्मल के डायरेक्शन रेशो होंगे वो इसके भी होंगे, तो हम उसके नॉर्मल के डायरेक्शन रेशो यहाँ यूज कर लेंगे, बस इतना फायदा हो जाएगा। तो मैंने इसको ब्रेक किया R vector dot N vector is equals to nine से। तो आर वेक्टर तो सभी को पता ही है, एक्स आई वाई जे और जेड के इससे बना होता है, और जो आपका एन वेक्टर होता है वो मैंने देख लिया, अभी टू एक्स बनाना है तो मेरे को टू आई चाहिए, मेरे को यहाँ पे क्या बनाना है, वाई बनाना है तो वाई तो है सिर्फ वन जे चाहिए, तो इससे मेरे को नॉर्मल मिल जाएगा और नॉर्मल के डायरेक्शन रेशो मिलेंगे टू वन टू। तो अगर नॉर्मल के डायरेक्शन रेशो टू वन टू मिले प्लेन की हेल्प से, तो यानी ओ ए के डायरेक्शन रेशो मिल गए। अब ओ ए की इक्वेशन बनाई जा सकती है, ओ ए का एक पॉइंट पता है और डायरेक्शन रेशो पता है, तो मैंने क्या किया, इक्वेशन बना ली किसकी, ओ ए की। ये देखो x माइनस एक्स वन, क्योंकि एक पॉइंट तो पता है जीरो, और बाय में डायरेक्शन रेशो मैंने चूज कर लिए थे ना नॉर्मल से टू वन और टू, ये बना ली। और ये सारी चीज़ किसके इक्वल है, लैम्डा के, तो यहाँ से एक्स की, वाई की और जेड की वैल्यू निकाल ली। और ये किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एक्स वाई जेड, ये ओ ए के हर पॉइंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो ये ए को भी रिप्रेजेंट करते होंगे। तो मैंने ये मान लिया कि ए के कोऑर्डिनेट ये हो गए, बट ये प्रॉपर कोऑर्डिनेट नहीं है तो कच्चे हैं। फिर मेरे को ध्यान आया ए किस पे लाई कर रहा है, प्लेन पे, तो ये किसको सेटिस्फाई करेगा, प्लेन को। तो मैंने ये वाले कोऑर्डिनेट इस प्लेन में पुट कर दी और किसकी वैल्यू निकाल ली, लैम्डा की। लैम्डा की वैल्यू यहाँ भर दी, आपके पास इक्वेशन उसके कोऑर्डिनेट आ गए। तो ये था आपका 6.3 का एक ओवरऑल एक आइडिया बढ़िया सा। I hope आपको समझ आया होगा, ठीक है। आज की वीडियो इतनी ही रखनी थी, ज़्यादा बड़ी नहीं करनी थी क्योंकि मुझे जाना है कहीं बाहर। तो I hope जितना कराया है उतना आपको समझ आ गया। अगर ऐसा है तो जाते जाते इस वीडियो को एक लाइक कर जाना और 6.3 के एग्जाम्पल्स कर लेना। एक्सरसाइज में सिर्फ और सिर्फ एक क्वेश्चन कर लेना और वो है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, बस और मत करना।
एक्सरसाइज में सिर्फ और सिर्फ फिफ्थ क्वेश्चन कर लेना। और जिन्होंने अभी तक पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं वो प्लीज़ पिछली वीडियोस देख लो, ताकि उन्हें कुछ तो समझ आए, कुछ तो समझ आए, है ना। चलो ठीक है भाई, आज के लिए इतना ही है। चलिए अलविदा लेते हैं, फिर मिलेंगे। जय हिंद, खुश रहिए, आबाद रहिए।